हेलो फ्रेंट्स, वेल्गम तु स्टेडी विद हर्षित, तोड़ा हम गईंग टो शेर विद यू, यूनिट फूर कम्पलेट रिविजन आफ क्लाउड कम्पेटिंग फॉर बिजनेश, फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में हम करेंगे यूनिट फूर का कम्पलेट रिविज और सब यूनिट का कम्पलेट रिविजन हमारी यूट्यूब चैनल स्टेडी विद हर्षित पर अपलोड हो चुका है, आप एक बार जरूर चेक करें और उन सब यू वीडियो का लिंक पने डेस्क्रिप्शन में एड कर दिया है, आप वहाँ से भी चेक कर सकते हैं Cloud Storage, Cloud Storage क्या होता है? Cloud Storage is the Storage Model that allow users to store and retrieve their data remotely over the internet Cloud Storage जो है, एक Storage Model है, जो allow करता है यूजर को store और retrieve करने का data को remotely over the internet इंटरनेट का यूज करके वो जो है इस्टोर कर सकता है डेटा को और जब उसको जरूध हो उस डेटा को वो एक्सेस भी कर सकता है कहीं पर भी बैठे हुए इंटरनेट के द्वारा इट एनेबल्स बिजनिस तो स्टोर एंड मैनेज देटा इने हाइली स्केलेवल सेक्योर एंड कॉस्ट एफेक्टिब मैना विदाउट है वरी अवाउट था मेंटेनेंस अपग्रेड और फिजिकल स्टोरेज हार्ड वियर यह जो है बिजनिसेस को स्टोर करने के लिए और मै के लिए कोई भी सूचना नहीं कि हमें जो है अब हमें फिजिकल स्टोरेज हमें हर्ड डिस्क चाहिए हमारे स्टोरेज कम परड़ा है जितनी उनको जुरूत है उतना स्टोरेज वो जो है कम यूज कर सकते हैं उसी तरीके के वो प्लान ले सकते हैं Cloud storage is typically provides through a pay-per-use model. यह जो है friends एक जो है pay-per-use model है, जैसे कि आप जितने use करेंगे, उतना ही आपको payment करना होगा. यह नहीं है कि आपको पूरा 100 GB का pack का ओकरना होगा, नहीं है आपको जो है, अलग-अलग level के pack है, आप उनको purchase करिए, आपकी use के according, और जितना आप यूज करते हैं, उतना आप पे करिए. Business only pay for the storage and bandwidth, they can do. Making it a more cost-effective storage solution than traditional on-premises storage. Advantages of cloud storage. Advantages का है cloud storage के friends? जैसा कि हम पहले की unitों में भी cloud storage के बारे में काफी चीज़े जान चुके हैं, और इसके advantages में हम कर चुके हैं, बट इसी unit में हैं, तो इसलिए हम इसको short में हम complete करते हैं. Scalability, जैसा कि हम जानते हैं, जब हम जुरत हो, उस time हम storage enrich कर सकते हैं, और decrease कर सकते हैं, जब हमारे जुरत कतम हो जाए. Cost effective है, यह जो है cost effective है, ना ही हमें किसी तरीके का storage infrastructure की जुरत है, ना कोई team रखने की जड़त है, जो इसको maintain रखे, इसलिए cost effective हुआ, accessibility, user जो है, कहीं से भी इसको यूज कर सकता है, internet का यूज करके, security है, इसके जो है, data encryption, जो है, access control, और thread, detection, protection है, unauthorized access, और cyber security से भी secure है, backup and disaster recovery, जैसा कि हम जानते हैं, अगर हमरा जो है, physical storage होगा, तो वो हो सकता है, कोई भूकम पाया, कोई building गिरी, तो उसमें वो storage हमरा बेकार हो सकता है, बट यह cloud storage है, हम किसी भी time इसको backup कर सकते हैं, और हो सकता है हमरी building, जो हमरी company है, उसका कुछ disaster आ जाए, बट हम जो है, उसको recover कर सकते हैं, तूसरे जगा पर जाकर internet का access करके, हम पूरे system को recover कर सकते हैं, आसानी से, STAAS, storage as a service, STAAS is a cloud computing service model, that provide user with a scale-level and secure storage solution over the internet, STAAS जो है friends, cloud computing service model है, जो की provide करता है, user को with a scale-level and secure storage solution over the internet, STAAS eliminate the need for user to purchase and maintain their own storage infrastructure, STAAS की use करके, storage as a service को, आप जो है, अपनी maintenance करने की, या storage infrastructure को maintain करने की, या उसको बनाने की, आप जो है, आपको कोई जुरुरत नहीं है, आप इसका use करिए, STAAS provide offer a range of storage option, या जो है, provide करता है, range of storage option, based on the amount of data, type of data and level of security required, जिस तरीके का आपको data चाहिए, जितना security चाहिए है, उस तरीके के सभी चीज़े provide कराता है, the storage can be provided in the form of file, block or object storage, depending on the user need, storage जो है friends, provide होता है, in the form of block, object, file, जैसी आपकी need है, उसी के according का आपको storage मिल जाएगा, STAAS provides advanced data management features, such as data encryption, backup, replication and disaster recovery, STAAS जो है provide कराता है, advanced data management feature, जैसे की data encryption, data backup, data replication and disaster recovery, STAAS allow user to easily increase or decrease amount of storage capacity they need, depending on their business need, STAAS allow करता है, easily आप जो है अपने storage को increase or decrease कर जखते हैं, जैसे आपकी business की need है, STA is cost effective, cost effective friends है, as user only pay for the storage capacity they use, user को सिर्फ उतना ही पे करना होता है, जैतना उसने storage capacity के यूज़ करा है, STAAS provides accessibility as user can access their data from anywhere using any device with an internet connection, STAAS provide कराता है accessibility user जो है access कर सकता है अपने data कहीं भी with any device with an internet connection, STAAS provides, they offer advanced security features such as data encryption, access control and thread detection, which help protect from unauthorized access and cyber threads, friends, STAAS जो है provide कराता है advanced security features, जैते हैं की data encryption, access control, thread detection, cyber threats और say in service protection, और जो है unauthorized access से भी protection, STAAS provides also offer backup and disaster recovery option, जैसे की हम जानते हैं STAAS जो है provide कराता है backup option, और disaster recovery option, जैसे की आपका कोई data event कोई disaster आता है, तो आप उसको recover backup कर सकें, STAAS is highly scalable, allow business to quickly respond to change in data storage requirement, STAAS is highly reliable, as data is stored in multiple location for redundancy and failover, STAAS allow businesses to implement in a disaster recovery plan that ensure business continuity in case of data loss event, STAAS is a convenient and effect efficient way to store, manage and protect data making, इते पॉपुलर चॉइस फॉर बिजिनिस अफ आल साइजस. SGES जो है, friends, वो कन्वीनियन और एफिजेंट वे है, स्टोर करने का, मैनेज करने का और डेटा को प्रोटक्ट करने का. Google App Engine, Platform as a Service, PAAS, Offering from Cloud, Google Cloud Platform, allow developer to build and deploy web application and services, offer a scalable and fully managed environment with automatic scaling and load balancing. Support multiple programming language including Java, Python, Go and Node.js. Offering a, offer a large range of pre-built template, framework and library to speed up development. Provide seamless integration with other Google Cloud Platform services such as Cloud Storage, Cloud SQL and BigQuery. Google Cloud Platform, which friends, offer PEAS platform as a service, और यह allow करता है, developer को build करने के लिए और deploy करने के लिए web application और services को. और यह offer करता है, scalable और full managed environment, जो की automatic scaling और load balancing capable है. Support करता है, यह friends, multiple languages को, जैसे कि Java हुई, Python हुई, Go हुई, Node.js हुई. और जो है friends, इसमें wide range of pre-built templates है, जिनके जूज करके जो है, developer जो है, अपने application और services को आसानी से develop कर सकता है. और यह provide कराता है, seamless integration with other Google Cloud Platform, जैसे कि Cloud Storage हुआ, Cloud SQL हुआ, और BigQuery हुआ. यह है Google App Engine. Cloud Storage Providers Cloud Storage Providers कौन-कौन से हैं? No.1, Amazon Web Services, AWS की नाम से भी जाना जाता है. Provides high skill level and performance for storage needs. Offers multiple storage classes with different availability and durability options to suit various business needs. Offers advanced security and compliance features such as data encryption, access control and audit trails. AWS जो है Amazon Web Services, friends, provide कराता है, high scalability और performance को. और यह offer करता है, multiple storage classes with different availability. और यह जो है, friends, advanced security features को use करता है, जैसे कि digital encryption, access control or audit trails. Microsoft Azure provides seamless integration with other Azure services such as compute and networking services. Offers a hybrid storage solution that allow businesses to connect their on-premises storage with Azure Cloud Storage. Offers a wide range of storage options with varying performance characteristics such as blob storage, queue storage, and file storage. Friends, Microsoft Azure जो है, provide कराता है, seamless integration with other Azure services. यह जो है Azure की और जो services है, इनके साथ आप आशानी से integrate कर सकते हैं, जैसे कि compute हुई यह networking services हुई. और यह offer करता है, hybrid storage solution को, जो कि allow करता है, business को connect करने के लिए on-premise storage को Azure Cloud Storage से. Google Cloud Platform GCP Provides a unified storage solution that integrate with other GCP services such as compute and data analytics. Offers advanced machine learning and AI capabilities that can be used to analyze and process data storage in Google Cloud Storage. Offer multiple storage classes including near-line and cold-line which are optimized in infrequently accessed data and achievable storage. Google Cloud Storage Highly Scalable and Durable Cloud Storage Service from Google Cloud Platform Google Cloud Storage जो है friends, highly scalable or durable cloud storage service है जो की Google Cloud Platform से है. Offer multiple storage classes with varying performance characteristics and pricing options. Provide a cost-effective way to store and retrieve data at any scale. Offers advanced data management features such as encryption, replication and backup. Provide seamless integration with other Google Cloud Platform such as App Engine, Compute Engine and ETC. Friends, Google Cloud Storage जो है offer करता है multiple storage classes with varying performance characteristics. और अलग-अलग जो performance के हिसाब से होगा, वो अलग-अलग pricing option होते हैं friends इसमें. Provides करता है cost-effective way storage और retrieve करने का data को और आप जो है, अब जवाब की जरुत हो, इसके according आप उसको scale-up और scale-down कर सकते हैं. iCloud, iCloud क्या होता है? जैसे कि हम जानते हैं, iCloud जो है, यह Apple के द्वारब provide कराया जाता है. Provide easy synchronization of data across Apple devices such as iPhone, iPad and Mac. Friends, iCloud जो है, यह Apple का cloud service है, जो की provide कराती है easy synchronization of data across Apple devices. सब यह Apple devices में, easy synchronization of data, जैसे कि iPhone हुआ, iPad हुआ और Mac हुआ. Offer करता है, automatic backup of device data, including photo, video and app data. Offer करता है, यह साथ में, seamless integration with Apple ecosystem of services such as iWork and iTunes. Friends, iCloud जो है, offer करता है, जैसे कि आप किसी आसानी सुज़ा, अपना ecosystem, Apple का ecosystem आप यूज़ कर सके हैं. जैसे कि iWork हुआ, 18 हुआ. Google Drive offers seamless integration with G Suite, Google Suite of productivity tools. Provide easy collaboration and sharing of file with other Google Drive users. Offers advanced security features such as data encryption, access control and threat detection. Google Drive के बारे में, ज्यादा तर सभी लोग जानते हैं, Google Drive क्या है? Google Drive जो है, हमें जो है, प्रोवाइट कराती है, easy collaboration and sharing file का. हम आसानी से share कर सकते हैं, किसी की साथ collaborate कर सकते हैं, किसी की drive में हम upload कर सकते हैं, अगर वो हमारे साथ share करना चाहें तो. और जो है, प्रोवाइट कराता है, data encryption, access control और threat detection. S3 in AWS S3 क्या है, friends, Amazon Web Services में? Amazon S3 provides a highly scalable and durable object storage service that can be used to store and retrieve any amount of data from anywhere on the web. Amazon Web Services जो है, S3 provide कराता है, highly scalable and durable object storage service, जो की use कर जाती है, store or retrieve करने के लिए, किसी भी तरीके के data को कहीं से भी. S3 offer high durability with data being automatically replicated across all multiple geographical dispersed data center. S3 offer different storage classes that are optimized for different use cases, including standard infrequent access, glacier from long-term achievable storage. S3 offer several security features such as encryption of data at rest and in transit, access control and bucket policy to ensure data privacy and protection. And friends, S3 offer S3 offers security features such as encryption of data, access control, bucket policy, जिससे की data privacy ensure हो सके और protection. Cloud offering, information storage, retrieval, achieve and protection. Cloud storage, cloud backup, cloud disaster recovery, cloud achieve, cloud information retrieval and cloud security. Cloud storage and access data over the internet is with high scalable durability and availability. Cloud backup automatically backup data from on-premises server and application to cloud for disaster recovery. Cloud storage के high friends, cloud storage जैसा कि हम जानते हैं, हम जो है अपने data को upload करकर cloud पर और हम उसको कहीं प्यावरी उच कर सकते हैं और अपनी demand के according हम उसको skill up और skill down कर सकते हैं. Cloud backup का means यह होता है कि आगर हमने कोई backup कर रखाए data और कोई disaster आ जाता है तो हम उस data को easily backup कर सकते हैं, हमारे data कहीं नहीं जाएगा. जैसे कि next है disaster recovery, same चीज हुई, cloud achieve long term storage solution है for data that need to be retained from compliance regulatory region. और जो है जो data हमें long term के लिए चीए वो cloud achieve हूँ, cloud information retrieval offering search and analytic capability for data stored in the cloud. Cloud information retrieve में जो है offer करता है search करने का data को, जिससे कि हम search कर सके हमारे जो data है store उसमें सब में यह search करने की capability रखता है. Cloud security और यह security provide कराता है, protect करता है data को. Cloud analytics Cloud analytics is a service provided by cloud computing that enable organization to gain insight from large data set stored in the cloud. Cloud analytics solution can include data preparation analysis, virtualization and machine learning, providing business with the ability to extract value well information from their data and make informed decision. Cloud analytics solution can be deployed as a software as a service model, allowing organization to access these services without the need for significant infrastructure or investment. Friends cloud analytics जो है एक service है जो कि provide करा जाती है cloud computing के दवारा है और यह enable करती है organization को, वो insights ले सके हैं जो उनका store है data cloud पर. Cloud analytics जो है solution can include data preparation, analysis, virtualization and machine learning और यह providing करता है businesses को with the ability to extract value information. और यह जो है exact value information provide करता है. Cloud testing Cloud testing is the practice of testing software application or services using cloud computing resources. Cloud testing can provide a cost-effective and scalable solution for testing, allowing organization to test their application in real-world scenario without needing to invest in on-premises hardware. Cloud testing can also help organization improve their testing processes and reduce time to market by enabling rapid development and testing of new application and features. Cloud testing जो है एक practice है test करने की software application को और service को using cloud computing resource. Cloud computing की resource का use करके आप जो है test कर सकते है software application. Cloud testing can provide cost effective और जो है cost effective होती है cloud testing जैसे हम जानते है cloud जो है वैसे cost effective है और अगर हम testing भी अपनी software की और वो सब चीज़ cloud पर करेंगे तो वो हमारे लिए cost effective होगी. Cloud information security Cloud information security refers to the protection of data and system stored in the cloud. Cloud information security reference he refers to the protection of data code or system stored in the cloud. Cloud information security requires a comprehensive security strategy that includes access control, encryption, and threat detection to safeguard against cyber threat. Cloud information security is a shared responsibility between the cloud provider and the customer with each party responsible for different aspect of security. Cloud information security software Azure services Azure security refers to the protection of software application and data hosted by third party provider. Azure security refers to the protection of software application, software application, and data hosted by third party provider. Azure security requires comprehensive security strategy that includes access control, encryption, and threat detection to save data. safe card against cyber security. Azure security requires comprehensive security strategy. Azure security is a shared responsibility between the Azure provider and the customer with each party responsible for different aspect of security. security governance security governance is the process of defining, implementing, and monitoring security policies and controls to ensure that an organization aspects are protected against cyber threat. Security governance requires a comprehensive approach that includes risk management and compilence and includes response planning. security governance security governance is critical for organizations using cloud computing as it ensures that security policy and control are aligned with the organization's overall business goal. Security governance is the process of defining, implementing, or monitoring security policy and control to ensure that the organization aspects are protected against cyber threat. Security standards Security standards Security standards Security standards refer to the set of guidelines and best practices that the organization can use to develop and implement effective security strategies. Security standards जो होता है वो रहता है, वो रहता है, वो रहता है, गाईडलाइन को. जो guidelines को, जो गाईडलाइन होती है, जिस तरीकी से आप अपने data को secure रख सकते है, वो उस सभी को जो है security standards कहा जाता है. एक standard होता है कि हमें यह चीज point रखनी है, हमें अगर अपने data secure रखना है तो अगर हम वो point follow करते हैं तो हम security standards को follow करते हैं security standards provide a framework for accessing and improving an organization security posture including its use of cloud computing resources Common security standards used in cloud computing include ISO IEC 27001 and IST Cyber Security Framework and Cloud Security Alliance CSE Security Trust Assurance Registry Program क्यों होता है security standards friends I hope आप सभी को समझवाया होगा, ये था unit 4 का complete revision friends सभी unit के complete revision हमारे channel पर आ चुकी हैं, आप एक बार जुरू चेक करें, हमारे YouTube चैनल STD भी हरश्चत पर जाकर और आप हमें Facebook पर Instagram और Pinterest पर भी follow कर सकते हैं thank you so much for watching this video और चैनल को जरूर एक पर subscribe कर लें और वीडियो को जरूर लाइक करें, thank you so much